तो तुम्हारे साथ भी ऐसा होता होगा कि तुम सुबह सुबह उड़ते हो और तुम्हारा सब्सक्राइब काउंट लिटरली वैसे का वैसा ही है जैसा रात को सोते समय था Like literally, रात भर में you got zero new subscribers या फिर उससे भी बुरा कि तुम्हारे वीउस तु आ रहे हैं बढ़ सब्सक्राइबर्स नहीं बढ़ रहे हैं तो अगर तुम इस सिच्वेशन से रिलेट कर पा रहे हो तिन ये वीडियो तुम्हारे लिए हैं क्योंकि आज मैं चार प्राक्टिकल टिप्स के बार में बताने वाला हूँ, जिससे तुम अपने सब्सक्राइबर्स इंस्टेंटली बढ़ा सकते हो। इन में सिक कुछ चीज है तो तुम अभी जाकर इस वीडियो के बाद अपने चैनल पे चेंज कर सकते हो अपने चैनल पे जिसमें मैं अपने अपने ओडियन से पूछा कि तुम लोग एक चैनल को सब्सक्राइब करने से पहले उसके कितने वीडियो देखते हो लाइक एक एवरेज बताओ और तुम देख सकते हो कि 70% से जादा लोगों ने बोला कि वो लोग सब्सक्राइब करने से पहले एट लीस तीन से चार वीडियो से देखते ही है और ऐसा भी नहीं है कि वीडियो ऐसे जान बूज के करते हैं बहुत बार तो हमारा ध्यान ही नहीं होता है सब्सक्राइब करने पर और अगर हमें वीडियो पसंद आती भी है तो हम उसे देख तो लेते हैं बट सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं फिर अगर बात में YouTube हमें same creator की कोई और वीडियो रिकमेंड करता है तब जाकर हमारा ध्यान शायद subscribe बटन पर जाता है और हम इस channel को subscribe करते हैं तो as a creator ये ज़रूरी हो जाता है कि एक viewer अगर हमारी वीडियो देख रहा है तो हम उसे अपने channel की और भी वीडियो दिखाएं and the simplest way to do it is to use end screens लेकिन भाई मैं तो अपने सभी वीडियो में end screens लगाता हूँ बट कोई फर्क नहीं पड़ता तो सुनो end screens लगाने का भी एक सही तरीका होता है for example मेरे channel पे एक video है जिसमें मैं 5 mistakes के बार में बता रहा हूँ जो new YouTubers करते हैं अब इस video के end का हिस्सा तुम खुदी देख लो and I'm telling you, titles ignore करना is a big mistake video पे अच्छा CTR लाने के लिए बस thumbnail ही नहीं बलकि title भी बहुत ज़ादा matter करता है बट अगर तुम्हें एक new YouTuber हो तो तुम्हें अच्छे title सोचने में बहुत problem हो सकती है तो अगर सिर्फ दो steps में अच्छे title लिखना सीखना है तो screen पर जो video है उस पे click करो तुमसे वहीं मिलूँगा So as you saw, मैंने एकदम से randomly end screen नहीं add किया बट व्योस को एक reason भी दिया उस पे click करने का अब अगर मैं तुम्हें इस title वाली वीडियो का analytics दिखाऊं तो तुम देख सकते हो कि end screen से पूरे 1.1k views आया है अब जिन लोगों ने मेरी इस वीडियो को देखके subscribe नहीं किया होगा वो शायद इस वीडियो को देखके subscribe कर दियोंगे इन short इन screens लगाते हैं वक्त viewers को एक reason भी दोस पे click करने का so that viewers तुम्हारे चैनल की जारस जादा वीडियो देखें जिससे उनके subscribe करने के chances बढ़ जाये टिप नमबर 2 Double down on what's working ओके तो जब ही मैं देखता हूँ कि किसी यूट्यूबर का चैनल ग्रो नहीं हो रहा है तो मैं उसे ये advice हमेशा देता हूँ कि double down on what's working असान भाशा में तुम्हारे जिन भी वीडियो से तुम्हें जारा subscribers मिल रहे हैं वैसे ही और वीडियो बनाओ अब हमें पता कैसे चलेगा कि किस वीडियो से जारा subscribers मिल रहे हैं तो इसके लिए अपने यूट्यूब स्टूडियो के analytics section में आजाओ फिर top right hand corner पे advanced mode पे click करो फिर more पे जागर subscription source select करो और finally YouTube watch page पे click करो अब तुम्हारी किन वीडियो से तुम्हें जारा subscribers मिल रहे हैं अब तुम इन वीडियो के जैसे और वीडियो भी बना सकते हो और example you can make a part 2 या फिर एक पूरा सीरीज ही create कर सकते हो उस वीडियो के उपर और ऐसा तुम्हें दो reasons के लिए करना चाहिए पहला कि उन वीडियो को देखकर लोग तुम्हें सबस्क्राइब कर रहे हैं विच मींज कि उनमें कुछ ऐसा valuable है जो लोगों को पसंद आ रहा है यानि उन वीडियो का audience satisfaction rate बहुत हाई है दूसरा reason ये कि उन वीडियो पे तुम्हें अराम से views मिलेंगे क्योंकि जिस टाइप की वीडियो तुम्हारे चाल पे पहले से successful है वैसे ही similar वीडियो पे वीडियो आने के chances बहुत जादा हाई होते है क्योंकि algorithm को पहले से ही पता है कि एक audience है जो उस टाइप के वीडियो में interested है तो अपने analytics में जाओ और वहाँ से at least 2-3 वीडियो जिन से तुम्हें maximum subscribers मिल रहे है उनके जैसे similar वीडियो बनाओ तो यह natural human tendency है कि हम एक इनसान को बिना जाने ही उसके बारे में अपने मन में एक perception बना लेते हैं कि वो कैसा है just on the basis of their appearance लाइक अगर कोई इनसान अपने health, hygiene, dressing sense का पूरा ध्यान रखता है तो हम assume कर लेते कि उसकी personality भी अच्छी होगी और बहुत हद तक यह चीज़े YouTube पे भी apply होती है अगर तुम्हारे चैनल की branding अच्छी है तो बहुत लोग होंगे जो तुम्हारी वीडियो बिना देखे ही चैनल को subscribe कर देंगे because उन्हें तुम्हारे चैनल लेम, चैनल आर्ट या थम्नेल्स पसंद आ गया होगा तुम्हारी branding जितनी professional होगी, audience का trust भी तुम पे उतना जादा होगा but question है कि YouTube पे attractive branding कैसे करे तो ऐसे तो branding एक वास topic है जिसके उपर एक पूरी 10-15 minute की वीडियो बन सकती है but अभी के लें short कुछ main चीज़े बता रहता हूँ जिससे तुम्हारे चैनल instantly attractive हो जाएगा like number one, channel name जितना unique and different होगा उतना अच्छा है अगर उसे तुम्हारे चैनल के topic के बाएर में पता चल रहा है तब तो और भी बढ़ी है number two, अपने thumbnails को जितना हो सके उतना consistent रखो like तुम सभी thumbnails में एक same color theme या same font यूज़ कर सकते हो and you'll see कि चैनल एकदम से professional लगने लगेगा number three, तुम अपने चैनल को customize कर सकते हो अगर तुम्हारे चैनल पे different categories का content है तो उनके लिए playlist बना दो फिर तुम YouTube studio में customization पे जाके layout फ़ले section में playlist आड कर सकते हो like there's a lot you can do to make your channel look attractive तो अगर उस पे separate video चाहिए तो comment कर दे न tip number four, don't ask to subscribe तो title में लिखा है how to get more subscribers और decoding VT हमें बता रहे है कि subscribe करने को मत बोलो yes you are right, don't ask viewers to subscribe इसके पीछे reason ये है कि ये subscribe to my channel type के phrases इतने जादा common and overused हो चुके है कि viewer अगर उसे सुनता भी है तो ignore कर देता है और maximum creators तो video शुरू करने के एक minute के अंदर ही viewers को subscribe करने के लिए बोल देता है जिसका कोई फाइदा नहीं है क्योंकि तुम खुद सोचो एक minute के अंदर तुम viewers को ऐसा क्या ही value दे दोगे जिससे उनका तुम्हारे चैनल को subscribe करने का मन करेगा So if you ask me, तुम्हें viewers को subscribe करने के लिए पूरे वीडियो में बोलना ही नीचाहिए Because in my opinion, अगर किसी को तुम्हारे content genuinely पसंद आता है तो वो बिना बोले भी तुम्हारे चैनल को subscribe कर देगा इसका फाइदा ये भी है कि viewer के मन में तुम्हारे लिए trust बन जाता है Because they can see कि तुम्हारा focus content पे है and not on views and subscribers But let's say, तुम्हें viewers को subscribe परने के लिए बोलना भी है, तो उसका भी एक सही तरीका है Instead of asking for subscribers in the intro of your video, तुम subscribe परने के लिए तब बोल सकते हो तुम्हारे वीडियो में कुछ बहुत entertaining, valuable या important हुआ है Example, अगर तुम एक tutorial बना रहे हो, तो जिस point पे तुमने कुछ बहुत helpful explain किया है वहाँ पे तुम subscribe परने के लिए request कर सकते हो अगर वीडियो में नहीं बोलना चाते है, then एक animation भी लगा सकते हो while editing like this, जो कि एक बहुत अज़ा option है इसके लावा तुम वीडियो के end में बोल सकते हो subscribe करने के लिए क्योंकि एक वीडियो के end तक वही views देखते हैं जोने वीडियो पसंद आई है तो उस point पे उनके subscribe करने के probability भी highest होती है अच्छा ये तो थे 4 tips जिनसे तुम अपने subscribers grow कर सकते हो but what if तुम्हारे चैनल पे views ही नहीं आ रहे है ऐसे में chances है कि तुम भी कुछ common mistakes कर रहे हो जो हर new YouTuber करता है इन mistakes को जानना है तो screen पे जो वीडियो है उस पे click करो तुमसे वहीं मिलूँगा, bye